गोलिए भारत माता की बारत माता की बारत माता की आज के इस महा दिवेशन में हम सब के बीच में उपस्थित हम सब के सम्मानिय और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदर्निय श्री नरिंद्र मोदी जी मंच पर विराजमान भारतिय जन्ता पार्टी का संसदिय बोर्ड के सभी सदसेगर्ण मंच पर विराजमान सभी मुख्यमंत्री गण उपमुख्यमंत्री गण हमारे राष्ट्रिय पदादिकारी गण और यहां इतनी बड़ी संख्या में 71 आये देश के कोने कोने से हमारे महादिवेशन के सभी राष्ट्रिय परिशत के सदसेगर्ण मीडिया के मेरे साथी प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रोनिक मीडिया के मेरे साथी यह हम सब के लिए बहुत ही सौभागे की बात है कि हम इस महादिवेशन के चश्मदीद गवा बन रहे हैं यह हम सब के लिए बहुत ही सौभागे की बात है कि आज एक ऐसे महाल में हम निकत्र आये हैं जहां हमें पीछे भी जीत दिखी है और आगे भी जीत आएगी इस बहौल में हम आकर के इकत्र आए आज हम सब के बीच में हमारे नेता यशाश्वी प्रधान मंत्री जिनोंने देश को पार्टी को समाज को सभी को नित्रत प्रधान करके राजनीती में एक नया आयाम स्थापित किया है सबसे पहले मैं अपने यशाश्वी प्रधान मंत्री जी का तालियों की गड़गड़ाहट के साथ उनका स्वागत करता हूँ अभी नंदन करता हूँ मित्रो मैं बारं बार बोलता हूँ आप सब लोग भी राजनीती में विभिन जिम्मेवारियों पर काम करते रहे हैं और आज भी आप कर रहे हैं एक जिम्मेवारी अपने आप में कितना अधिक होती है और उसको सही तरीके से निभाना कितना कठिन होता है लेकिन देश के प्रधान सेवक प्रधान प्रशासक जिनको देश के प्रशासन की कामों में व्यस्तता पूरुनता रहती है हर तरीके से रहती है उसके बावजूद भी पार्टी उनकी प्रात्र्मिकता है और पार्टी के लिए वो हमेशाँ खड़े रहे यह हम सब के लिए बहुत ही सौभागी की बात है कि जिनकी पिरायर्टी में पार्टी कैशे आगे बढ़ेगी कैसे आगे पार्टी चलेगी किस तरीके से हम हम कैसे पारटी को आघे बढ़ा सकते हैं कर नक जिसको हम कहते हैं second second हर पल इस बात की चिंता करने का काम मैंने प्रधानमंत्री मोडी जी को देखा है और ऐसे प्रधानमंत्री जी हमारे बीच में हैं जिनका हम को मारदर्शन मिलेगा महा दिवेशन में आप सब लोगों का भी तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। कि मैं आपका अविनंदन इसले भी करता हूं कि मैं आपका लोग का अविनंदन इसले भी करता हूं कि आप लोगों को कई बार मुझे पर गुसा भी आता होगा कई बार मेरे टेलिफोन आपको तंग भी करते होंगे कई बार मेरे वीडियो कॉन्फरेंसेज आपको नए काम के लिए प्रेडित करने का भी काम करते हो लेकिन आप सब लोगों ने जमीनी स्तर पर जिस तरीके से संगठन को खड़ा करने का काम किया है मैं फिर से आपका हार्दी कविडंदन करता हूं स्वागत करता हूं मित्रों साथ दंगशक के भारतिये जंसंग और भारतिये जंता पार्टी के इतिहास में हमने हर कालखंड को देखा है हमने संगर्ष का काल देखा हमने जब हमारी उपेक्षा की जारी थी वो काल भी देखा हमने वो काल भी देखा जब हम जमानत बचाने के लिए चुनाओ लड़ते थे हमने एमर्जेंसी भी देखी संगर्ष भी देखा हमने चुनाओं में जीतने की प्रक्रिया हारने और जीतने की प्रक्रिया भी देखी लेकिन हम सब को बहुत ही खुशी है कि पिछला दशक जो गुजरा है वो प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रित्व में उपलब्दियों भरा है उपलब्दियों से भरा हुआ है ये हम सब के लिए बहुत ही बहुत ही खुशी का विश्य है और बहुत ही खुशी के साथ मैं आप सब के साथ शेयर करता हूँ मित्रो प्रधानमंत्री मोदी जी के नेत्रत्यू के कारण पार्टी की साख पार्टी को लोगों ने आत्म साथ और लोगों ने जिस तरीके से स्विकारा है वह भी हम सब के सामने हैं 2009 के चुनाओं में भारतिय जन्ता पार्टी को जहाँ देश का 18.8 प्रतिशत का समर्थन मिला था वही 2014 में मोदी जी के नेत्रत्यूत में भारतिय जन्ता पार्टी 31.3 प्रतिशत पर पहुँच करके खरीए और 2019 में हमने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा जहां 282 से 303 सीटे आई वहीं हम 31 प्रतिशत से बढ़कर 37 प्रतिशत हमारा वोट शेयर बढ़ा यह भी हमको ध्यान में रहते हैं हमारी जीत की शिंकला लगी और हमने जीतने की जो पारी थी उसको खेलना शुरू किया हमें याद है कि 30 साल बाद पूर्ण बहुमत की सरकार मोदी जी के नित्रत में 2014 में बनी और उसके बाद 5 साल बाद फिर से अगर कोई दोवारा सरकार पूर्ण बहुमत की बनी तो वह आधर्ण ये प्रधान मंत्री मोदी जी की बनी वह भी हमको याद रहते हैं मित्रों आज हमें इस बात का भी फक्र है और हम गौरव मैसूस करते हैं कि आज कभी हमारे चार-चार पीड़ी जिन्नों ने खपा दिया वो इस दृष्य को देखने के लिए एक सपना होगा उनके लिए आज हमारा अधिवेशन नहीं महाधिवेशन हो जाता है राश्रिय परिशद नहीं वह महाधिवेशन हो जाती है और हमारा सम्मेलन नहीं हमारा सम्मेलन सभा में जन सभा में बदल जाती है यह हमारी परिश्यति आजा करके खड़े हुए और हम आज विश्य की सबसे बड़ पार्टी बन करके खड़े हुए वर्ल्स लार्जस पुल्टिकल पार्टी के रूप पर खड़े हुए दोजार 14 से पहले हमारे सिर्फ पांच सरकारे थी जहां पांच प्रदेशों में सरकारे थी और लंबे समय तक हम 5-6-56 पर रुके हुए थे लेकिन 2014 के बाद आपको जान करके खुशी होगी कि आज NDA की 17 प्रदेशों में सरकारे हैं और 12 प्रदेशों में विशुद भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार हम उसामें 2014 से पहले लगवख 17.5 की जन्संख्या का प्रतिनिद्दु करते थे आज हम 58.000 प्रतिश्यत की जन्संख्या पर प्रतिनिद्द्द्द तो करतें यह भारत जनता पार्टी का की सरकारों का और आधरनीय प्रधान मंतरी मोदी जी के कारण हुआ है आज अगर हम देखें तो अभी 2019 से मैं जीत की श्रिंखला आपके सामने रखना हूं 2019 में और 2019 के बाद जो हमारे 26 प्रदेशों में चुनाओ हुए उस 26 में से 16 प्रदेशों में भारतिय जनता पार्टी ने अपनी विशुद सरकार बढ़ाई है 16 चुनाओ हम जीते हैं 16 चुनाओ हम जीते हैं और अगर हम बाई इलेक्शन की बात करें तो विधान सभा में लगवग 100 एलेक्शन 100 एक सेंचुरी बाई इलेक्शन हमने इन पिछले पांच वर्षों में जीता है और उसी तरीके से आठ लोग सभा के चुनाओ हुए हैं बाई इलेक्शन उस आठ में भी छे लोग सभा भारतिय जनता पार्टी ने जीती है यह हमारा रिकॉर्ड है हमारे जो लोकल बॉडी के इलेक्शन सोते हैं उसमें हमने 9,836 सीट समने जीती हैं और आपको जानकर खुशी होगी कि 186 स्थानों पर हमने मिनिस्पल कॉर्परेशन में अपने आपकी जीत हासिल कराई है और अपने मेर बनाये हैं इसको भी हमको ध्यान में रखना चाहिए अगर हम असेमली इलेक्शन की बात करें तो उत्तर प्रदेश में हम जहां 2017 में पूर्ण महमत में आए वहीं हम 34 साल बाद फिर से दोवारा अगर कोई सरकार आई तो भारतिय जंता पार्टी की सरकार आई उत्तर प्रदेश में हम चो दूसरी बात करता हूं तो आपको लग सब्सक्रों हमारी वोट परसेंटेज में दस प्रतिशत थी हमारी सीट की संक्या तीन थी विधान सभा में आज हमारी संक्या 77 चुनाओ जीत करके आए और हमारी वोट शेर 38.5 प्रतिशत हुआ है वह दिन दूर नहीं है अगली वारी के लिए तयार हो जाईए वह बारी हमा जाई गुजरात में हम गुजरात में हम 1997 से लगातार सरकार बना रहे हैं यह छोटी जीत नहीं है लगातार इतने सालों से सरकार बनाना सरकार में रहना और आज हर्याना में 2014 के बाद हमने पहली वार सरकार बनाई मुझे याद है जब मैं हर्याना के चुनाओं के प्रचार में जाता था हम बोलते थे सरकार बनाएंगे तो 2015 के पहले लोग हमारे उफास करते थे कहते थे तो साब आप पूरी सरकार बनाएंगे सोचते थे कि संभब नहीं है लेकिन 2014 के बाद हमारी सरकार बनी और फिर से 2019 में दो आरा हमारी सरकार बनी यह हर्याना में हुआ है असम में हम कभी कलपना नहीं कर सकते थे कि हमारी सरकार बनेगी कभी कलपना नहीं कर सकते थे पूर्व का इलाका सोचते थे यहां 20 सीटे आ जाएंगी मैं मैं चुनाओ मुझे याद है 2014 का भी चुनाओ याद है 2011 में भी हमको याद है आसम में हमारी क्यास्ति थी लेकिन 2014 के बाद आसम में चुना हुआ और हमने भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाई और 12 सरकार बनाई रिपीट की है यह भी हमको ध्यार में चाहिए ब्यार में हमने NDA में सबसे जादा सीट जीत करके आए और हमारी अभी सरकार वहां है उत्रा खंड की चर्चा करना चाहूंगा पहाडी प्रदेश में बोलते थे अदला बदली एक बार तुमारी एक बार हमारी लेकिन उत्रा खंड में भी हम सरकार में आए और 12 सरकार में डबल समय पहुंचे वो भी हमारी सरकार बनेगी हमने वहां सरकार भी बनाई और फुल मिजॉरेटी से दो बारा सरकार बनाई है ये भी हमको समझने आना चाहिए और इसलिए कॉंग्रेस के पेट में पीड़ा होना स्वभाविक है जिन्होंने लंबे समय तक यहां पर राज क किया था आज वहां पर कमल खिल रहा है अगर में बेगाले प्र्परा की बात करूं तो कभी सोचा नहीं था कित्रिप्राम सरकार आएंगी लेकित्रिपरामें सरकार आई और वो जो पलटने की बारी दी वह पलट दी उन्होंने और पलटने के बाद कॉंग्रेसं कोंडियस दोनों मिलकर के हमारे खिलाफ लड़े तब भी त्रिपुड़ा में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार आई और वहां हमको सरकार बनाई मेगाले में हमने सरकार बनाई एंडिये की नागालेंड में हमने फिर से हम आए वहां हमने अपनी सरकार बनाई तो इसलिए सरकारों का सि सिला हमारा चलता रहा लेकिन सबसे आनंद आप सबको तब आया होगा जब अभी तीन प्रदेशों के चुनाव हुए राजिस्थान मद्यप्रदेश 36 गड़ और यहां भी भारतिय जन्ता पार्टी और कमल के निशान ने यह सब संब्भव हुआ है यह सब संब्भव हुआ है क्योंकि लोगों ने प्रदान मंत्री मोदी जी पर विश्वास किया है यह सब संब्भव हुआ है क्योंकि लोगों ने मोदी जी की गारेंटी को गारेंटी पक्की होने की गारेंटी माना है इसलिए संभव हुआ है और उन्होंने प्रधान मंत्री मोदी जी के कारेक्रमों को और कारेक्रम के साथ साथ उनके किये गए कारें को मोहर लगाई है वो भी हम सब लोगों ने देखा है मैं यहाँ पर ये भी कहना चाहता हूं कि जो संकल्प प्रधान मंतरी मोदी जी ने लिए वो सारे संकल्प पूरा करने का काम वो पूरी बखुबी आदर्निय प्रधान मंतरी जी ने किया और उसी कारण से गाओं को मजबूती आई, गरीबों को ताकत मिली, दलितों को सम्मान मिला, महिलाओं का सशक्ति करन हुआ, किसानों को मुख्यधारा में शामिल किया, और सोशित वंचितों को विश्वास पैदा हुआ, कि अब वो शान से जी सकते हैं, यह परिस्थिती आकर के खड़ी हैं, और इसलिए इन तीन चुनाओं में भी हमको जीत हासिल हुई है, जब मैं चत्तिसगर की बात करता हूँ, आप सब भी यहाँ बैठे हैं, आप सब हम से पूछा करते थे, चत्तिसगर तो छोड़ दो, बाकी बताओ, राजिस्थान का क्या होगा, और मद्यप मैं आपके सामने बताना चाहता हूँ, कि चत्तिसगर की जो जीत हुई है, हमने वहाँ पहले तीन सरकारे बनाई है, तीन सरकारे चलाई है, लेकिन तीन सरकारों में भी जो जीत हमको मिली, उससे कहीं ज़्यादा जीत इस वार हमको मिली है, नबे में से चववन सीटे पहली वार भारतिय जनता पार्टी जीत करके आई है 54 सीट्स आउट आफ 90 और हमारा वोट प्रतिशत वह 33 प्रतिशत से बढ़कर 46 प्रतिशत हो गया 13 प्रतिशत हमारा वोट प्रतिशत बढ़ा है यह 36 गड की कहानी में आपको सुनाना चाहते हैं और मैं चाहूंगा हमारे सभी लो जो रन्नीती बनाई और जो हमारे सभी लोगों ने उसको क्रियानवित किया उसके कारण आज 36 गड जहां हार की बात करते थे वहां जीत में और वह भी अकल पनिया जीत तक हम पहुँच पाए वह भी हमने देखा है मद्दे प्रदेश में लोगों ने साफ कह दिया था MP के म में मोदी है मोदी के मन में MP है ये चू गया था ये लोगों को रासा है लोगों ने विश्वास किया कि मोदी के मन में MP है और MP के मन में मोदी है लोगों ने इसमें जुडाओ दिया और वहां भी हम रिकॉर्ड मार्जिन से टू थर्ड मिजॉरिटी से 230 में से हम 163 सीटे जीत करके आए और वहाँ भी हम लोगों ने शांदार जीत हासिल की है और हमारा वोट शेर 41 प्रतिशत से बढ़ करके 40 प्रतिशत हो गया राजस्थान में हमें कहते थे 50-50 आएगा और नहीं आएगा 50-50 वहाँ भी हमने सरकार बनाई और वहाँ भी हमने 3 प्रतिशत की वोट व्रिधी की और वहाँ भी हमारी सरकार बनी है लोग तेलंगाना के बारे में चर्चा करते हैं मैं अपने साथियों से बोलना चाहता हूं कई वार हार में भी जीत होती है और हमने ये जीत हासिल की है तिलंगाना कि अगर मैं बात करूँ एक विधान समय विधायक था हमारा और हमारा वोट शेर वहां पर 7.1 परसेंट था आज हमारा वोट शेर 14 परसेंट हो गया डबल हो गया आठ विधायक हमारे चीज़ करके आए हैं अगली वार हम किसी तरीके स छोड़ने वाले नहीं हैं वहां भी हमारी सरकार बनेगी इस तैयारी से हम लगें मित्रों यह यह सब काम जो इतनी बड़ी जीत हासिल हुई प्रधान मंत्री मोदी जी के नेत्वित्तों पर जंता ने विश्वास किया और आप सभी कारे करताओं ने धर्ती पर जो अथक मे पहनत की और उसको वोट में ट्रांसफर करने में जो आप लोगों ने काम किया आप सब लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई और आप सब लोगों को भी सादुवाद जिन्हों ने इस काम को आगे बढ़ाया है पार्ट्य ने एक लंभी वैचारिक यात्रा भी पूरी की है ओर जब मैं वैचारी की आत्रा की बात बोलता हूं तो अकेली भार्तिये जंता पार्टी है जिसने जो सनिकावन में कहा वह दो हजारव तेईस और 24 में भी उसी बात पर अड़ी रही कोई पार्टी नहीं है जिसका वैचारी का दिश्थान तिका हुआ रहा हो कोई राजने तिक दल नहीं है अगर वो दल है तो भारतिय जनता पार्टी है हम लोग जिरकी यात्रा एकात्मानवाद से सरली करन करते हुए और उसको कारे रूप देते हुए अंतोदय तेक पहुची और अंतोदय को कारे रूप देने के लिए हमारे प्रधान मंत्री जी ने उसी को आगे बढ़ाया सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास इस बात को आगे बढ़ाने का काम किया और इसी को फिर से जब लोग भारत की जन्ता को छोटे-चोटे जातियों में बाटने के प्रयास में लगे जब वोट बैंक की राजदीती को आगे बढ़ाने के लिए लगे जब वो सरकार में सब का भागीदारी लेकर के बनने का प्रयास करते हैं और उसके बाद वो सरकार किसी जाती विशेश की हो जाती है और उसके बाद वो सरकार किसी विशेश वर की हो जाती है इसको अगर किसी ने इस संस्कृति को बदला और इसको चैलेंज किया तो वो हमारे प्रधान मंतरी मोदी जी ने किया और आज ग्यान के माध्यम से G for गरीब Y for युवा A for अंदाता और N for नारी शक्ति अगर गरीब की चिंता हो गई अगर युवा की चिंता हो गई अगर अंदाता की चिंता हो गई अगर महिलाओं की नारी शक्ति की चिंता हो गई तो देश की और समाज की चिंता हो जाती है इस बात को आगे रखा है और इसलिए जब हम इस बात को कहते हैं तो हम आपके सामने गौरब के साथ कह सकते हैं यह नारे नहीं है प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन योजना 80 करोड की जनता को अन की विवस्था करना और उसके कारण 25 करोड की जनसंख्या गरीवी की रेखा से उपर उड़ जाती है और नए अर्मान और नए पंक के साथ आस्मान की तरफ बढ़ती है तो यह भी हम सबको देखने वाली बात है और जब हम बात करते हैं प्रधान मंत्री आवास योजना 4 करोड 10 लाक मकान बन गए पक्के घर जिन्होंने कभी सपने में नहीं सोचा था वो घर बन करके तयार हो गए और आगे भी हम लोगों ने बड़ा लक्ष लेकर के प्रधान मंत्री जी चले ताकि कोई भी गरीब कच्चे मकान में न रहे उसको पकी छट मिल सके इसकी विवस्था की गई आई श्मान भारत योजना इससे मुझे भी जुणने का मौका मिला नौ महिने के अंदर इतनी बड़ी योजना पच्पन करोड लोगों को पांच लाक रुपे का सालाना गंबीर बिमारियों से लड़ने के लिए उसकी विवस्था करना ये काम किसी ने किया है तो वो आदर्णिय प्रधान मंत्री मोधी जी ने किया आई उश्मान भारत के तहर और आपको जानकर ये भी खुशी होगी ये वर्ल्ड्स लार्जेस्ट हेल्थ कवरेज प्रोग्राम है ये दुनिया का सबसे बड़ा हेल्थ कवरेज का प्रोग्राम है ये भी हमको ध्यान में रखना जाए सवच भारत में 11 करोड से जादा इज़द घर बने बहुत से लोग हमारे उत्तर प्रदेश से आए हैं बिहार से आए हैं बहुत से लोग पूर्फ से आए हैं उन्होंने देखा है अपने जीवन में हमारी बहने, हमारी माताएं पानी का लोटा लेकर के सडकों पर किस तरीके से वो अपने दैनिक नित्रिकम के लिए उनको किस तरीके का आमानुए सिती देखनी पड़ती थी आज 12 करोन लोगों को इज़त घर देकर प्रधान मंत्री जी ने महिलाओं का सशक्ति करन भी किया और महिलाओं को डिगनिटी के साथ जीने का अधिकार दिया यह भी हम सब को मालूम है उज्वला योजना उज्वला योजना मैं थोड़ा समय लेना चाहूंगा प्रधान मंत्री जी लेकिन मैं बताना चाहता हूं mes, गाओं से पहार से आता हूं मैं बार-बार सुनाता हूं हमारी बेहने सुवेरे 5 बजे उठती थी जंगलों में जाती थी लकणिया काटती थी लखणिया काट करके बोजह उठा करके घर पर लाती थी और फिर वो उसको चूले को जलाती थी फूकनी से ले करके वो फूक फूक करके चूला जलाती थी दो दो सो का सिगरेट का धूआ अपने च्छातियों पर लेती थी यह समय भी हमने देखा है लेकिन आज उज्वला योजना में 11 करोड से जादा बेहनों को जिस तरीके से आज गैस का कनेक्शन मिला है उनको जो सशक्ति करन हुआ है वो हम सब लोगों को एक तरीके से पूरी ताकत के साथ महिला सशक्ति करन हुआ है सौभाग योजना 2 करोड 62 लाख लोगों का इलेक्ट्रिफिकेशन 18,000 गाओं में बिजली पहुंचाना ये बहुत बड़ी बात है इसने देश में एक तरीके से जिन लोगों ने कभी जिन गाओं ने कभी बिजली नहीं देखी ती आप कल्पना कीजिए कैसा देश होगा कैसे गाओं होंगे कैसा प्रदेश होगा अठारा अजार गाओं और आज वह सब तो उनको बिजली मिली मिली धाई करोड दो करोड बासट लाग के आसपास हमारे हाँ सौभाग्य योजना में उनके घरों में बिजली पहुंचाई गई है उनको नए दृष्टी से नया जीवन मिला है ये भी याद रखिए जल जीवन मिशन में 11 करोड जिनको पहली वार पाइप से घर तक पानी पहुंचाया गया मैं जब 1993 में पहली वार ML बना था तो बहने मेरे पास आती थी देखो ये तीन किलो मीटर से मैं पहार से नीचे उतर करके एक घैला पानी लेने के लिए आई हूँ और अब मैं तीन किलो मीटर चड़ूंगी दिन के मेरे तीन घंटे लगते हैं क्या जीवन जीऊंगी इस तरीके की बात कहती थी आज बदलते भारत में मोदी जी के नित्रत में एक ग्यारा करोड घरों में हर घर जल हर घर नल पहुंचाने की योजना बनाई गई तो इसलिए एक नए उपलब्धियों भरा जो हमारा दशक रहा है उसमें योजनाओं को हम लोगों ने आगे बढ़ाने का काम किया है यहां मैं नारी शक्ती वंदन विध्यक की चर्चा न करूँ तो शायद मैं नारी शक्ती के साथ अन्याय करूँगा प्रधान मंत्री मोधी जी ने जो काम तीस साल से और वो इसलिए नहीं राजनेतिक कारणों से रोका हूँआ था राजनेतिक कारणों से for political reasons तीस सालों से जो विधैक पास नहीं हुआ प्रदान मंत्री मोदी जी के नेतुत्तों में तीन दिन के अंदर वो अलोक सभा और राज सभा से नारी शक्ती वंदर विधैक पास और हमारे ग्री मंत्री अमिद भाईशाजी की रणनीती ने धारा 370 को सदा सदा के लिए समाप्त कर लिया वो भी हमने देखा हमने वो भी समय देखा मैं उस समय युवा मोर्चा का कारे करता होता था जब 1989 में पालंपुर में अधिवेशन हुआ था स्राश्ची कारे कारी नी हुई थी हिमाचल में हमारे प्रदेश में और वहाँ पास हुआ था कि हम राम मंदिर के बनने के रास्ते को प्रशस्त करने के लिए प्रयास करेंगे 1989 और उसके बाद हमने वर्षों नारे लगाए वर्षों नारे लगाए राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे हम कहें मंदिर वहीं बनाएंगे ये नारे हमने लगाए बीच में कुछ लोगों ने उफास भी किया और कहा राम लला हम मंदिर वहीं बनाएंगे तिथी नहीं बताएंगे या तिथी कब बताएंगे तो हमने कहा कि आपको तिथी भी बताएंगे और आप जरूर आएंगे आप आए नहीं ये आपके कर्ण थे लेकिन अब बाइस तारी को आदरनिय प्रधान मंत्री जी ने 11 दिन का कठोर अनुष्ठान करने के बाद राम लला का प्रान प्रदिश्ठा का प्रदिश्ठान किया हुआ भी हम सब लोगों ने देखा जै श्री राम भारत मदा की भारत मदा की तो आज हम भव्य राम मंदिर और राम लला को विराजमान होते वहां देखते हैं 22 तारिक को उसकी प्रान प्रदिश्ठा हुई और राम लला के इस कारिक्रम में नहीं सिर्फ कोई गाओं कोई देश कोई सिर्फ देश या कोई प्रदेश सारी दुनिया में दीप जले सारी दुनिया में और सारे मंदिरों में घंटियां बजी और राम लला का स्वागत किय गया और ये भी हमारा वैचारिक प्रति अधिश्थान जो था उसको हम लोगों ने पूरा किया इसलिए अगर हम कहें इसके साथ साथ तो हमें खुशी होती है अभी अभी आधरनी प्रधान मंत्री जी ने जो हमारे भारत के महान सपूत रहे जिन्नों ने देश के लिए समाज के लिए अपना योगदान किया उनको भारत रत्न दे करके भी एक बहुत बड़ी पहल करके और भारत रत्न दे करके उनके कारे को उनके जीवन को समाज में स्थापित करते हुए उनको एक तरीके से रेकोगनाईज करना उनको उनको इजब देते हुए जो भारत रत्म का कारे किया उसके लिए भी ये राष्ट्रिय परिशद प्रधान मंत्री मोधी जी का हार देख धन्यवाद करती है और उनको देख हमारे भारत रत्म में हमारे वरिश्टम नेता श्रीलाल कृष् ताकत लगा करके एक विशालकाए पार्टी बनाने में अपना योगदान किया यह हम सब लोगों को अच्छी तरीके से याद है और इसके साथ साथ जो एक लंबा राजनितिक सार्वनिक जीवन जिस सुचिता के साथ उन्होंने जिया वह हम सब के लिए उधारन है और उसको अभी हम सब लोगों को ध्यान में है ऐसे वरिष्टम नेता को भारत रतन से नवाजा गया उसके लिए मैं प्रधान मंत्री जी का हार देख धन्यवाद देता हूं चौधरी चर्ण सिंग्जी जो किसानों के अधिकारों के लिए सारे जीवन लड़ते रहे सुचिता का जीवन व्यतीत किया सादगी का जीवन व्यतीत किया और किसानों के लिए हमेशा आगे खड़े रहे अग्रसर रहे और किसान भाईयों की आवाज को बुलंद करते रहे ऐसे हमारे पूर्व प्रधान मंत्री चौधरी चर्ण सिंग जी को भी भारत पत्री दिया दिया करपूरी ठाकुर जी करपूरी ठाकुर जी जुन्होंने सामाजिक न्याय के लिए पिछड़े वर्क के लिए अती पिछड़ा वर्क के लिए एक साधारन तरीके से जीवन जीते हुए गरीबों की जो लड़ाई लड़ी और उनको उनके सौवे साल के जन दिन पर प्रधान मंत्री जी ने उनको भी भारत रतन से नवाजा, भारत रतन दिया, इसके लिए भी मैं उनको बदाई देता हूँ सारजनेक जीवन में सादगी के साथ करपुरी ठाकर जी ने अपना पूरा योगदान किया और सामाजिक नियाए पिछड़े वर्ग के लिए, अथी पिछड़ा के लिए उन्होंने पूरा जीवन अपना लगाया, ऐसे महान सपूत को भी प्रधान मंत्री जी ने भारत रतन से हमारे पीवी नरसिमा राओ जी जो भारत के प्रधान मंत्री रहे और जिन्होंने विभिन जिम्मेवारियों में देश की सेवा की और उनकी वीजनरी लीडर्शिप दूर दृष्टी थी, जिसने आर्थिक दृष्टी से एक नए आयाम को आगे बढ़ाया और इसके साथ-स शिक्षा में और भाषाओं को साथनी करने के दृष्टी से यानि ज्यादा से ज्यादा लोग भाषाओं को जाने और उसके साथ पढ़ते हुए आगे बढ़े इस काम को भी उन्होंने बढ़ाने का काम किया और साथ में शिक्षा के लिए काम किया उनको भी भारत रतन से न जनक कहे जाने वाले जिन्होंने food security भारत में लाई और ये जो खादे की सुरक्षा का विशे आया इसको लाने में यानि इसको इसके लिए भारत को सामर्थवान बनाने में में स्वामी नातन का बहुत बड़ा योगदान था उनको भी भारत रत्न से नवाजा गिया मैं प्रधान मंत्री जी को इन स्निर्णे लेने के लिए और इन सब को भारत रत्न देने के लिए मैं हारदिक धन्यवाद देता हूं और बढ़ाई देना चाहता हूं मैं अगर सरकार की उपलब्धियों की चर्चा करूँ तो चंद मिंट या चंद शब्दों में ये करना नमुम्किन है इसलिए ये बहुत कठिन है कि मैं विकास यात्रा के बारे में कौन सा आयाम पक्रूँ चूँ और कौन सा आयाम छोड़ दू हम आज यहां पर बैठे हैं इस भारत मंडपम में बहुत से हमारे पुराने लोगों को याद होगा वो यहां पर आया करते थे ये प्रगती मैदान के नाम से जाना जाता था प्रगती नाम की कोई चीज नहीं थी प्रगती कहीं दिखती नहीं थी वही 1971 का धाचा 1971-72 का धाचा जब मैं 11 साल का था तब मैंने प्रगती मैदान देखा था जब उस समय यहां पर एशिया का फेर लगा था 71 फेर तब मैं 11 साल का था तब देखा था वो प्रगती मैदान और उसके बाद किस टूटी-फूटी अवस्था में था आज यही भारत मंडपम देश का एक गौर उफशाली एक चिन बन करके हम सब के सामने हैं यह हम सब को देखने को मिलता है और उनके प्रगती की तो प्रगती मैदान में आपने देख ली लेकिन उन्होंने मोदी जी के इस प्रगती को रोकने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी कोवीड के दौरान कोट में गए भारत मंडपम के काम को रोकने का प्रयास किया बाधाएं डाली अटकाने का काम किया लेकिन प्रधान मंत्री मोदी जी अडिग रहे डिगे नहीं काम चलता रहा और रिकॉर्ड टाइम पर भारत मंदपम ये बन करके आज हम सब के बीच में है और हम सब जानते हैं कि इसको रिकॉर्ड टाइम में तो पूर्ण हुआ ही यहाँ भारत मंदपम एक एतिहासे गौरशाली विशे का भी इतिहास बना जब जी ट्वेंटी से इस भारत मंदपम का श्री गरेश हुआ जी ट्वेंटी के देश के लोग आए यहाँ पर एक तरीके से कहा जाए तो एक त्योहार का महौल था और उस जी ट्वेंटी में जो फैसले लिए गए वो भी आप सबको मालूम है अफ्रिकन यूनियन को पर्मिनेंट मेंबर के साथ जोड़ा गया एक मत्ता के साथ यूनैनिमसली फैसले लिए गए रिजुलूशन पास हुआ और इसी के साथ साथ सब लोगों ने जी ट्वेंटी में एक मत्ता के साथ जो प्रस्ताव पारित का है वो भी हम सबको बालूम है लेकिन आज हम ये जब भारत मंदपम की बात करते हैं तो यहां आपको जानकर खुशी होगी कि हर दिन कम से कम 4-5-6 प्रोग्राम होते रहते हैं और दिन में यहां कम स आप से निवेदन करूंगा कि आगे आपको मौका मिले तो यशो भूमी में जाना वह यशो भूमी इससे भी बड़ा भव्य वह आयोजन हुआ है वहां पर भी कर्वेंशन सेंटर बना है और इस तरीके से देश की प्रगती में यह भारत मंदपम और यशो भूमी ने एक अ तो एक समय में हम फ्रीजाइल 5 में थे फ्रीजाइल 5 में आज हम Top फाइब में है Top फाइव में और मैं यह यह भी कहना चाहता हुँ कि 206 में मोधी जी की सरकार की हैट्रिक लगेगी 3rd term आएगा और हम हम तीसरी आर्थिक शक्ति बन कर तयार होंगे यह भी हमको ध्यान देता है कि मित्रों कि मित्रों हमारे हमारे कुछ विरोधी पार्टी के लोग बड़े अर्थ शास्त्री आजकल बने कि मैं उनको बार बार बोलता हुआ तुमारी नहीं हो रही है तो पकी बात अच इसमें तो कोई दौर vine और होगी भी नहीं लेकिन देश की ग्रोथ रेट को गर देखना हो तो वो तीव्र कहती से आगरे बढ़ रहे हैं और यू हमारे आएई एम अफ नहीं भी कहा है कि अगर bright spot कोई है तो वो भारत है जिसको हमको ध्यान में रख करके चलने की ज़िए और मैं जब आपके सामने growth rate की बात करता हूं तो आप आंकड़े जरह साथ यहां में रखिएगा USA का growth rate है 1.5 परसंट जर्मनी का growth rate है 0.9 परसंट चाइना का growth rate है 4.2 परसंट जापान का growth rate है 1 परसंट और भारत का growth rate है 6.3 परसंट अब देखिए मैं किसी को आखें तो दे सकता हूं द्रिष्टी तो दे नहीं सकता अब जिनको द्रिष्टी नहीं है तो वह हम क्या कर सकते ऐसे कॉंग्रेसी भाई जो इस तरीके के बातें करते हैं मैंने जैसे कहा कि मॉर्गन स्टेनली कैपिटल इंटरनाशनल रिपोर्ट जो है उसमें एमर्जिंग मार्केट में हिस्टॉरिक हाई एतियासिक हाई जो है वो 18.2 प्रतिशत भारत का है यह बात हमारे मॉर्गन स्टेनली रिपोर्ट में कहीं गई है अगर मैं नाशनल हाइवेस की बात करूं तो एक लाख च्यालिस हजार किलोमीटर नाशनल हाइवे बने हैं और यह 60 प्रतिशत पिछली सरकार से ज़्यादा बने हैं उसी तरीके से नाशनल हाइवे में धाई गुना जो फोर लेन बनी है वो धाई गुना बनी है मेट्रो पहले पांथ स्टिटी में हुआ करती थी आज बीस सिटु में बीस शहरों में मेट्रो दौड रही है यह परिसिती हुई है एरपोर्ट हमारे 74 होते थे आज 149 अब बहुत जल्दी प्रदानमंत्री मोदी जी का अगले विजिट में 150 एरपोर्ट बन करके तयार हो जाएंगे और वो भी और सबसे बड़ी बात है कि भारत के विकास के लिए ग्रामीन सडक आपको जानकर खुशी होगी 3,75,000 किलोमीटर ग्रामीन सडक बनी है 3,75,000 कि ऑप्टिकल फाइबर दो लाख पंचायतों में उसको कनेक्ट कर दिया गया है कि देरसो नै रेल्वेस्टेशन बन रहे हैं एक साल का इनतजार करना एइर पोर्ट और रेल्वेस्टेशन में अंतर नहीं समझ में आएगा ऐसे हमारे रेल्वेसस्टेशन बन रहे हैं तेरसो रेल्वेस्टेशन अज हम मोबायल में second largest exporter बन गये शंतानवे प्रदिशत मोबाइल भारत में बन रहे हैं एपल भी अब मेड इन इंडिया लिखा हुआ रहा है आटो मोबाइल में हम तीसरी लार्जेस्ट मार्केट बन गए हैं डिफेंस के एक्सपोर्ट में हम आल टाइम हाई हैं 16,000 करोड रुपए का हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं 15 नए ट्रिपल आईटी ज़ बनी हैं और आपको जानकर खुशी होगी कि हमारे अनुसूची जाती के भाईयों का स्थी भाईयों का हायर एडूकेशन में एन्रोल्मेंट 44% हो गया है ये भी हमको ध्यान रखता चाहिए और हमारे अनुसूची जन जाती भाईयों का हायर शिक्ष ये भी हमको ध्यान में रखता चाहिए ये जैम के माधियम से ट्रिनिटी के माधियम से भरष्टाचार को समाप्त किया गया तीन लाख करोड़ रुपए आज दिन तक गरीबों के खाते में ट्रांसफर हुए दस करोड़ फेक बेनिफीशेरीज को इसमें से हटाया गया और लगबग दो करोड़ पैतालिस लाख करोड़ रुपए जो जो लीकेज थी उसको भी रोकने का काम हुआ वह भी उसको आगे बढ़ाया गया महिलाओं की भागिदारी के दिश्टी से सेल्फ एल्प ग्रुप में दस करोड़ महिलाओं को जोड़ा गया और अभी तीन करोड लगपती दीदी बनाने के निर्णे को आगे हम बढ़ा रहे हैं उसको भी हम पूरा करने का प्रयास हो रहे हैं मुद्रा योजना में महिलाओं को स्वरोजगार योजना के साथ जोड़ने का काम किया गया अंतराश्टिय स्तर पर अगर देखा जाए तो भारत आत्म के तहद तीस करोड़ डोजेज हमने लगभग सो देशों में वैक्सीन पहुंचाने का काम किया और उनके विपदा में हम खड़े रहे ये आज हमारी सिती बनी है हम अंतराश्ट्रिय जगत में प्रधानमंत्री मोधी जी के नित्रतु में हमने एक बात स्थापित कर दी कि संदेश का इंट्रेस्ट हम हमेशा ध्यान में रखेंगे लेकिन इसके साथ साथ विश्व बंदुत्त को भी साथ लेकर के चलेंगे और विश्व को भी साथ लेकर के चलेंगे इस संदेश को हमने देने का प्रयास किया है इंटरनाशनल सोलर एलाइंस के दृष्टी से जिस परिडोर है उसको बनाने की भी सहमती बनाई गई यह भी काम उस जी ट्विंटी की बैठक में हुआ और इसके साथ साथ हमारे एफरिकन उसको साथ एफरिका के को पर्मिनेंट मेंबर देने का एफरिकन यूनियन को वो भी हम लोगों ने इस काम को प्रदान मंत्री मोदीजी मित्रों विशे बहुत हैं बोलने को और बुद्दे भी बहुत हैं मैंने कहा कि चंज शब्दों में उपलब्दिया नहीं बटाई जा सकते लेकिन आज अगर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में प्रदान मंत्री मोदीजी ने योग को रखा और 175 देशों ने यून 2023 को याद करें तो उसका भी नेत्रतों प्रदान मंत्री मोदीजी ने किया और उन्होंने युनाइटेड नेशन जनरल असंबली में उसको कह करके पूरा किया है जहां तक रेस्क्यू ऑपरेशन का सवाल है वंदे भारत मिशन हो कोविड में सभी लोग को वापस घर लाने क का सवाल हो ऑपरेशन दोस्तों सीरिया से लोगों को लाने का सवाल हो या फिर ऑपरेशन गंगा हो जिसमें यूक्रेण से लोगों को लाने का सवाल हो सभी में सफलता हम सब को मिली है और मोदी जी ने इसमें बढ़ चर करके पहल ली और उस पहल को यह कारण यह हो पाया है देखा है हमने आदित्य एलवान का सफल प्रयास वो भी हम लोगों ने देखा है तो हमने धर्ती पर दुनिया में और अंतरिक्ष में भी एक विशे स्थान बनाया है यह भी हम सब पार्टी ने जैसा मैंने कहा एक विस्तार रूप लिया उसी विस्तार रूप को हम सब लोग आगे बढ़ाते हुए और आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं आज मुझे खुशी है ठारा करोड कारेकरताओं की पार्टी जिसमें राश्टर के संगठन से लेकर बूत में और बूत में आठ लाख चोहत्तर हजार बूत पर हमारी बूत समिती और बूत का अध्यक्ष होना यह परिस्ति आ करके खड़ी की है इसलिए वी आरे केडर बेस्ट पार्टी वी आरे लार्जेस पुलिटिकल पार्टी और बूत तक के साथ-साथ लाखों कारेकरता हमारे आसपास हमारे विधायक चुन करके आए हैं हमारे लगबग 170 MLC है जैसा मैंने कहा कि हमारे मेर 93 हैं और हमारे डेप्टी मेर मिलाने तो हम 163 से जादा है मुनिस्पल चेर्मेन हमारे 539 है जिला परिशत के अधिक्स हमारे 297 है नगर पंचायत के अधिक्स हमारे 1000 के आसपास ह और उत्तर से दक्षिन तक पूरव से पश्चिन तक हर जगा है तो कमल है पैन इंडिया पार्टी बनी है तो भारतिय जनता पार्टी लोग हमसे चर्चा करते हैं कि आप साउथ में नहीं है मैं आपके रिकॉर्ड सामने रखना चाहता हूं साउथ में भी कॉंग्रेस के 28 MP ह हैं और भारतिय जनता पार्टी के 29 MP हैं ये भी आप याद रहें साउथ में भी भारतिय जनता पार्टी के राज्य सभा के आठ सीटे हैं और कॉंग्रेस की साथ सीटे हैं ये भी हमको ध्यान रहें अगर हम बात करें आप सबका मैं धन्यवाद करना चाहता हूं जब मौदी जी ने देश को फ्रंट से लीड किया एक ऐसा समय था जो हम लोगों ने कभी देखा नहीं था जिसके बारे में हमको कोई तजूर्बा नहीं था लेकिन प्रदान मंत्री मौदी जी ने बुलंदी के साथ देश को फ्रंट से लीड किया और पहले कहा जान है तो जहान है लॉक्डाउन लगाया देश को तयार किया जब देश तयार हो गया तो प्रधान मंत्री जी ने कहा जान भी है और जहान भी है आगे बढ़ चलो इस तरीके से नेत्र तो किया और उस समय जो लोग उपास उड़ाया करते थे ताली बजाओ थाली बजाओ उन्होंने नहीं बजाई लेकिन सारे देश ने ताली भी बजाई थाली भी बजाई दिया भी जलाया और देश मोदी जी के साथ खड़ा हुआ वह हम सब ने देखा ऐसे समय मोदी जी ने पार्टी से आवान किया आप नहीं वह नाम रखा सेवा ही संगठन है संगठन किसलिए है विपत्तिकाल में काम करने के लिए सेवा के लिए और मुझे खुशी है मित्रों मैं आपसे बताना चाहता हूँ आप सभी कारे करता हूं को मैं हजार बार साद मास्क बाटे आपने लाखों के हैसाब से सैनिटाइजर बाटा आपने लाखों के हिसाब से फूड का राशन बाटा आपने लाखों के हिसाब से फूड के किट्स बाटे बोजन पहुंचाया आपने हजारों के माद्दे बुजर्गों को दवाई पहुंचाने का भी काम किया ये कारे करता ने अपने जान की चिंता नहीं की उनको इसी दौरान एक वार नहीं दो दो वार कोरना हुआ फिर भी वो डटे रहे और मैदान में काम करते रहे ये सेवा ही संगठन है ये हमने उस समय सीमजा इसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं और आधरनियम मोदी कि सुझ भूच से उस समय जो पार्टी को दिशा मिली उसके माध्यम से हम सब उसकाम को आगे बढ़ा सके महाज जन संपर का अभियान आपने किया गाओं चलो अभियान आपने बहुत सफल किया बूच सशक्ती करन का कारक्रम आपने बहुत अच्छा किया उसी तरीके से जिला परिशद के अध्यक्ष जिला परिशद के उपाध्यक्ष जिला परिशद के सदस्य बीडी सी के सदस्य बीडी सी के चैर्मेन और इसी तरीके से नगर पंचायत के अध्यक्ष इन सब की ट्रेनिंग अभ्यासवर का काम कोई राजनितिक दलाज दिन तक नहीं कर पाई है इसको किया तो भारतिय जनता पार्टी ने किया यह भी हम आपके सामने बताना चाहते हैं मेरी माटी मेरा देश जो सरकार का कारक्रम था उस कारक्रम को भी भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताऊं ने लगभग तीन लाग घाउं तक पहुंच करके और वहाँ पर मिट्टी को कलश में लेकर भारत मा की मिट्टी को कलश में लेकर वो दिल्ली लाने का उनोंने काम किया और 31 अक्तूबर को प्रधान workforce मोदी जी के नित्थवित में और उसका जो ध्यान मना है उस में उसमिड़्ी को डाला भी गया और साथ ही साथ स्रान मंतरी जी सब को संबोधन मिला यह भी मेरा माटी मेरा देश इसको भी हम लोगों ने बखू भी इसको पूरा किया है उसी तरीके से बस्ती संपर्क का कारक्रम विशेश करके हमारे अनुसुची जाती मुर्चा ने किया लेकिन सारी पार्टी उसमें लगी और उसको भी पूरी ताकत से उसको पूरा करने का काम किया है उसी तरीके से बस्ती संपर्क के साथ साथ बूत सशक्ती करन का कारक्रम जाता मैंने कहा उसको भी पूरा करने का काम किया आज हम आठ लाक चैलिस हजार से जादा बूतों पर हम पहुंच चुके हैं और दुन वो दूर नहीं है जब हम दस ल जानमंत्री जी ने लगबग 32 लाख लोगों को देश को संबोधित अब 32 लाख हमारे 18 वर्ष से जो पहली वार मत दाता हैं उनको एड्रेस किया संबोधित किया और इसके साथ साथ उनोंने पूरी पूरे देश में लगबग 52 लाख लोगों का पंजी करन हुआ विद्यार्थ पूरी ताकत के साथ आगे बढ़ाया गया एक कारक्रम 9 बीजेपी के तहट जो के एन ओ डबल्यू 9 बीजेपी में विदेश से भी हमारे लगबग साथ से जादा राजदूत आज भारतिये जनता पार्टी के कारले में आ चुके हैं और उन्होंने आ करके भारतिये जनता प पार्टी को समझने के लिए आज बीजेपी के कारिश को जानने के लिए आए हैं ये भी हमने देखा है और इसके साथ साथ चाहे किशी देश के फॉर्ण मिनिस्टर हों चाहे नेपाल के प्रधान मंत्री हों इनका भी आगबन भारतिये जनता पार्टी के कारले में हुआ है इसलिए बहु आयामी दृष्टी से भारतिये जनता पार्टी आगे बढ़ रही है मित्रों मैंने शुरू में आपसे कहा कि हमने पीछे भी जीत देखी है और हमने आगे भी जीत देखनी है हम सब लोग यहां से आज उत्सा हम सब के मन में है हम उत्साहित हैं लेकिन उत्सा के साथ साथ प्रफुलिद भी हैं लेकिन उसके साथ साथ हमको चेतन अवस्था में रहते हुए पूरी ताकत के साथ 370 पार करना है और एंडिये को 400 लाना है उसके तरफ हमको आगे बढ़ना है 370 हमको पार करना है और इसके लिए हर बूत पर पूरी ताकत से जुटना है यह हमारे सामने जो भारतिय जनता पार्टी के कारेकरता दिन रात एक करते हैं मुझे पूरा भरोसा है आप पर पूरा विश्वास है आप पूरी ताकत से लगेंगे और भारतिय जनता पार्टी म मित्रों मैं आपका ज्यादा समय नहीं लेता हुआ अपनी बात को यहीं विराम देता हूं और इस आशा के साथ कि अगली वार जब हम मिलेंगे तो हम 370 पार होंगे और 400 पार होंगे NDA को इस तरीके से मिलेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद जैंभारत भारत माता की